नरेंद्र नगर विधानसभा के अंतर्गत आने वाले रौंदेली गांव के ग्रामीण उस वक्त सकते में आ गए जब गांव में आए टावर निर्माण कंपनी के कर्मचारियों ने भूस्वामी और ग्राम पंचायत के बगैर पूछे एन ओ सी के गांव के बीच से विद्युत हाई टेंशन लाइन बिछा दी, जिसकी ग्रामीणों को भनक तक नहीं लग पाई। वहीं टावर निर्माण कार्य को लेकर जब ग्रामीणों को पता चला तो उन्होंने प्रधान दिनेश राणा की अगुवाई में इसको लेकर जबरदस्त विरोध करना शुरू कर दिया। वहीं विरोध के बाद भी जब टावर निर्माण कार्य नहीं रुका तो ग्रामीणों ने इसकी शिकायत क्षेत्रीय विधायक सुबोध उनियाल से की, जिसके बाद जाकर निर्माण का कार्य को रोका गया। वहीं इस मामले को लेकर ग्रामीणों का कहना है कि गांव के बीचों बीच पहले से ही दो विद्युत हाई टेंशन लाइन बिछाई गई है। साथ ही उन्होंने आरोप भी लगाया कि जब ये विद्युत हाई टेंशन लाइन बिछाई जा रही थी तो कंपनी के अधिकारियों ने टावर की जद में आए भूस्वामियों को कंपनी में नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन बाद में ये वादे झूठे साबित हुए। वहीं अब गांव के बीच से तीसरी हाई टेंशन लाइन बिछाने को लेकर उन्होंने कहा कि वे इसे कतई नहीं बिछने देंगे।
ग्रामीण जो है कोटेश्वर इसके जो लाइन जारी पावर ग्रिड की उसके विरोध में खड़े हुए हो रखे हैं। हमारा गांव ग्राम सभा पहले ही प्रभावित है, दो बड़ी बड़ी लाइनें यहाँ से जा चुकी हैं और ग्रामीण इस तीसरी लाइन बिछने का पुरजोर ढंग से विरोध कर रहे हैं, उसको जाने नहीं देंगे किसी भी कीमत पर।
हमारे खेत से पहले दो लाइनें गुजरी हैं बड़ी, ये दो हज़ार मेगावाट की, इन्होंने हमें कुछ नहीं दिया। मेरा एक ही खेत है, सिंचाई का खेत है, और हम गरीब आदमी, इन्होंने हमें कोई क्लेम कुछ नहीं दिया। अब तीसरी लाइन भी हमारे खेतों से ले जा रहे हैं, ये लोग मानने के लिए तैयार नहीं है। जब तक इन्होंने हमारे साथ कोई निर्णय नहीं किया तब तक हम इन्हें लाइन नहीं ले जाने देंगे।
पावर ग्रिड माफिया बन के जमीनों पर कब्जा करके उन पे अतिक्रमण कर रहे हैं, टावर लगाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका ग्रामीण विरोध कर रहे हैं। तब ये शासन प्रशासन के आदमी लाके, पुलिस बल लाके लोगों को डरा रहे हैं और काफी रिक्वेस्ट करने के बाद भी ये नहीं मान रहे हैं कि तुम्हें जो करना है कर लो, हम टावर लगा के रहेंगे।
यहाँ पर जो उपजाऊ कृषि भूमि है कई वर्षों से प्रभावित है और पुनः जो है सरकार कोटेश्वर से ऋषिकेश के लिए जो चार सौ के वी डी सी पावर की लाइन बिछाने का प्रयास कर रही है, वो हमारे उपजाऊ पारंपरिक जो कृषि भूमि है, हम ग्राम पंचायत रौंदली और भूमिधरों की एन ओ सी के बगैर भूमि माफियाओं द्वारा गुंडागर्दी के तहत हम लोगों को डरा धमका रहे हैं।
Punjab Kesari टीवी के लिए नरेंद्र नगर से अमित रतूड़ी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।